हेलो गाइस, तो guys welcome back to my channel. I hope आप लोग काफ़ी अच्छे होंगे। तो गाइस ये वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि मैं यहाँ पे एनिमल के आ, जो gorilla है उसके चारों तरफ का जो हेयर है, एक realistic hair किस तरह से ड्रॉ किया जाता है वो मैं आज आपको ड्रॉ करके बताने वाला हूँ। आ, एक एनिमल का एक फ़र किस तरह से ड्रॉ किया जाता है, अगर आप मेरी वीडियो को अगर आप पूरा देखते हैं और जिस तरह से मैं आपको बताता हूं, अगर उस स्टेप को अगर आप फॉलो करते हैं तो जिस तरह से मेरा ड्रॉ हुआ है उसी तरह से आपका भी ड्रॉ होगा। तो गाइज आप देख सकते हैं कि ये रेफरेंस है और मैं यहाँ पे कैमलिन का charcoal pencil जैसे कि आ, मैंने पूरा ड्राइंग बनाया है और पेंसिल को आपको इसे शार्प करना है और ये indenting टूल्स है, एक स्टॉमन बॉक्स का एक कंपास बॉक्स है। तो उससे पहले आपको क्या करनी है, फर्स्ट में आपको indenting करनी है। indenting बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप एक किसी भी तरह का अगर आप एक हेयर बना रहे हैं या skin texture बना रहे हैं तो indenting बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आपको यहाँ पे देखना है कि जो रेफरेंस में जो gorilla का जो हेयर है वह किस डायरेक्शन में है। तो हमको यहाँ पे आ, मैं आपको दिखाने की कोशिश मैं करता हूँ कि ये जो हेयर है नीचे से ऊपर की ओर है, मतलब कि डाउन टू अप है। तो उसी तरह से आपको indenting भी करनी है। तो आप देख सकते हैं कि मैं आपको जूम करके मैं आपको दिखा रहा हूँ कि किस तरह से मैं indenting कर रहा हूँ, एक नीचे से ऊपर की ओर। और जो इसके बाद जो मैं अपना पेंसिल का स्ट्रोक चलाऊँगा तो जिस डायरेक्शन में मैंने indenting किया हूँ तो उसी डायरेक्शन में मैं स्ट्रोक में अपने पेंसिल को चलाऊँगा। तो आपको क्या करनी कि पहले आपको फर्स्ट में आपको पूरी तरह से इसे indenting कर लेनी है। तो जिस तरह से आप देख रहे हैं कि मैं चारों तरफ मैं indenting में कर रहा हूं, तो आपको भी पहले चारों तरफ indenting का जो पार्ट है वो पहले कंप्लीट कर लेनी है और ऑब्जर्व करनी है कि रेफरेंस में जो दिया हुआ किस किस डायरेक्शन में हेयर है उसी डायरेक्शन में आपको indenting करनी है। indenting करने से क्या रहता है कि अगर जो आपका जिस डायरेक्शन में आपका रेफरेंस में हेयर है, अगर आप indenting करके उसी डायरेक्शन में आप हेयर को ले जा सकते हैं। यह एक आसान तरीका है, ये काफ़ी सिंपल तरीका है। बहुत सारे आर्टिस्ट इसे यूज भी करते हैं, मैं भी इसे यूज़ करता हूँ। बहुत ही बढ़िया तरीका है, एक हेयर एक शॉर्टकट हेयर बनाने का यह एक तरीका है। indenting से यह काफ़ी realistic और काफ़ी हाइपर realistic हेयर बनते हैं, चाहे आप skin texture भी बना सकते हैं। तो indenting का एक मैंने एक वीडियो मैंने बनाया हूँ, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ पे जाके देख सकते हैं। तो देख लीजिए कि हमारा यहाँ पे indenting कंप्लीट होने के बाद जो आ, नीचे में है तो वहाँ पे लाइट हेयर है, इसलिए मैं यहाँ पे मीडियम पेंसिल कैमलिन का मैं यूज़ कर रहा हूँ।
तो जिस तरह से आपको देखना है कि कहाँ पे लाइट हेयर है और कहाँ पे डार्क हेयर है, उसी के अकॉर्डिंग आपको पेंसिल के स्ट्रोक को चलानी है। तो यहाँ पे नीचे में यहाँ लाइट हेयर है, इसलिए मैं यहाँ पे मीडियम पेंसिल में यूज कर रहा हूँ और इसके ऊपर मैं शॉर्ट पेंसिल में यूज करूँगा क्योंकि वहाँ पे डार्क हेयर है, वहाँ पे जो हेयर का जो डार्कनेस है वो ज़्यादा है, इसलिए मैं वहाँ पे शॉर्ट पेंसिल में यूज करने वाला हूँ। तो जिस डायरेक्शन में मैंने indenting किया हूँ उसी डायरेक्शन में आपको भी स्ट्रोक को चलानी है। और गाइस वीडियो को बिल्कुल स्किप नहीं करिएगा क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट टिप्स हेयर के रिलेटेड मैं बताने वाला हूं, जिससे कि आपको काफ़ी प्रॉफिट होगा और काफ़ी आपको हेल्प मिलेगी, जिससे कि जो आपका जो ड्राइंग होगा वो और भी बढ़िया होगा। तो गाइस आप देख सकते हैं कि मैं ऊपर में आ, थोड़ा डार्क एरिया हेयर है, इसलिए मैं कैमलिन का शॉर्ट पेंसिल में यूज कर रहा हूँ। तो जिस डायरेक्शन में मैंने indenting किया हूँ डाउन टू अप, उसी डायरेक्शन में आपको स्ट्रोक चलानी है। तो पहले आपको इसमें प्रेशर आपको नहीं देनी है, अगर आप प्रेशर देंगे तो आपको हाईलाइट होने में काफ़ी प्रॉब्लम होगी। पहले इसमें मैं अप्रॉक्स तीन से चार लेयर करूँगा, तब जाके ये जो हेयर रहेगा वो काफ़ी ज़्यादा डार्क होगी। तो देख सकते हैं वीडियो थोड़ी फास्ट है, लेकिन जो मेरा हैंड का जो मूवमेंट है वह काफ़ी स्लो है, धीरे धीरे आपको चलानी है। तो तो जहाँ तक मैंने indenting मैंने किया हूँ वहाँ तक पहले मैं हेयर को कंप्लीट मैं कर लेता हूँ। और पेंसिल को आपको बिल्कुल साफ रखनी है। तो देख सकते हैं कि हमारा इतना आ, हो चुका है। अब मैं यहाँ पे शेड ब्लेंडिंग करने वाला हूँ। तो ब्लेंडिंग के लिए आप ब्रशिंग आप यूज करें, क्योंकि ब्रश काफ़ी अच्छा टूल से हेयर बनाने के लिए, हेयर को ब्लेंड करने के लिए इससे काफ़ी बढ़िया ब्लेंड हो जाता है। तो देख सकते हैं कि किस तरह से आसानी से यहाँ पे ब्लेंड हो रहा है और वह काफ़ी ज़्यादा डार्क भी हो रही है। तो यही टूल्स को चारों तरफ फुल्ली हेयर में यूज करेंगे और फिर हाईलाइट के लिए टॉम्बो मोनो इरेजर और इनेबल इरेजर हम लोग यूज करेंगे। तो वो सब तो आगे की बात है, पहले हम यहाँ पे इसे कंप्लीट कर लेते हैं। तो देख सकते हैं कि हमारा एक फर्स्ट लेयर कंप्लीट हो चुका है। अब हम इसे सेकेंड लेयर करेंगे, फिर से इसके ऊपर पेंसिल के स्ट्रोक को चलाएंगे। जिस तरह से मैंने पहले चलाया था डाउन टू अप, उसी तरह से आपको भी चलानी है। एक एक आपको स्ट्रोक को देख के चलानी है कि कहाँ पे किस डायरेक्शन में हेयर है, उसी डायरेक्शन में आपको स्ट्रोक को चलानी है, जिससे कि जो आपका हेयर बनेगा वो काफ़ी रियलिस्टिक बनेगा।
इसलिए रेफरेंस को ऑब्जर्व करना बहुत इम्पोर्टेंट है। ऑब्जर्व पर ही पूरा ड्राइंग टिका हुआ है। तो जिस तरह से मैं कर रहा हूँ तो उस तरह से वीडियो को पूरा देखें, स्किप ना करें। और तो देख सकते हैं कि इतना मेरा डार्क हो चुका है और जहाँ पे मुझे बताने की ज़रूरत पड़ेगी तो वहाँ पे मैं ज़रूर मैं आपको बताऊँगा। तो वीडियो को पूरा देखें। तो गाइज अब मैं इस हेयर को मैं एक फर्स्ट लेयर में दे देता हूँ, क्योंकि आप लोग जान गए कि हेयर किस तरह से ड्रॉ किया जाता है, जिससे कि वीडियो हल्की छोटी बने है। तो देख सकते हैं कि मैंने फर्स्ट लेयर मैंने दे दिया हूँ और धीरे धीरे आपको चलानी है। तो आप देख सकते हैं कि मैं कितने धीरे धीरे मैं स्ट्रोक को मैं चला रहा हूँ। उसी तरह से आपको भी फॉलो करनी है जिस तरह से मैं आपको बता रहा हूँ। तो गाइस देख सकते हैं कि हमारा यहाँ पे एक हेयर लगभग रेडी हो चुका है। अब मैं यहाँ पे जो साइड का जो ईयर है वो मैं बना रहा हूँ। तो आपको रेफरेंस में देखनी कि कहाँ पे ज़्यादा डार्क है और कहाँ पे लाइट है, वो आपके ऑब्जर्व करनी है। तो वो मैंने देख लिया हूँ, उसी तहत मैं बना रहा हूँ। आ, तो गाइज अब यहाँ पे सेकंड ईयर, तो सेकंड ईयर थोड़ी सी बड़ी है। एक ईयर जो है हल्का सा बाल से ढका हुआ है, लेकिन एक जो ईयर है वह काफ़ी ज़्यादा दिख रहा है। तो इसे भी हम लोग ड्रॉ करेंगे। तो आ, जिस तरह से मैं ड्रॉ कर रहा हूँ उसी तरह से आपको भी ड्रॉ करनी है। तो सबसे पहले यहाँ पे बीच में मैं डार्क कर दूँगा। तो गाइज आप देख सकते हैं कि हमारा यहाँ तक हेयर बन के रेडी हो चुका है। और अब ये जो है, अब इसके बाद जो एक वीडियो आएगी वो सबसे लास्ट वीडियो होगी, सबसे अंतिम वीडियो होगी। उसके बाद फिर एक न्यू टॉपिक पर बात करेंगे और इसका जो हाईलाइट का जो पार्ट है वो मैं आपको अगले वीडियो में पूरा फिनिशिंग, पूरा फाइनल टच मैं आ, आपको दे दूंगा ये किस तरह से। इसमें भी और बाकी है जो हेयर है आ, उसमें हाईलाइट करना बाकी है। तो गाइस तब तो गाइस वीडियो को पूरा देखने के लिए थैंक्स। तो गाइस आप भी प्रैक्टिस करें, तो do practice, do improve, take care, bye bye.